kaun hai वो बाबा जिनके सत्संग के दौरान हुआ दर्दनाक हादसा, सरकारी नौकरी छोड़कर बने कथावाचक, हादसे के बाद से फरार। सिकंदराराव से एटा रोड पर स्थित गांव फुलरई में सत्संग के बाद बड़ा हादसा हुआ। सत्संग खत्म होने के बाद भीड़ निकल रही भीड़ को एक हिस्से से बाबा का काफिला निकालने के लिए रोका, तभी भगदड़ मच गई। इसमें सौ लोगों की मौत होना बताया जा रहा है। मृतकों में Hathras और एटा के रहने वाले हैं। Hathras में सत्संग के दौरान हुए दर्दनाक हादसे के बाद ये सवाल हर किसी के जहन में है कि आखिर वह बाबा कौन है कि जिसके कार्यक्रम में इतने बड़े पैमाने में लोग जुटे और हादसे के शिकार हो गए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सत्संग कार्यक्रम sakar vishwa hari bhole baba का हो रहा था। अनुयायी इन्हें bhole baba के नाम से पुकारते हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार हादसे के बाद से बाबा की कोई जानकारी नहीं मिल रही है। सत्रह साल पहले नौकरी छोड़ शुरू किया था सत्संग। तैनाती के दौरान सत्संग शुरू किया। कुछ समय बाद नौकरी से त्याग पत्र देकर सूरजपाल sakar vishwa hari bhole baba बन गए। पटियाली में अपना आश्रम बनाया। गरीब और वंचित समाज में तेजी से प्रभाव बनाने वाले bhole baba के अनुयायियों की संख्या लाखों में है। कई प्रदेशों में हैं अनुयायी। bhole baba के अनुयायी उत्तर प्रदेश के अलावा राजस्थान और मध्य प्रदेश में बड़ी संख्या में है। bhole baba और उनके अनुयायी मीडिया से दूरी बनाए रहते हैं। सत्संग की व्यवस्था अनुयायी ही संभालते हैं। आयोजन के लिए मीडिया से दूरी बनाते हैं। बाबा के काफिले को निकालने को लेकर मची भगदड़। सिकंदराराव से एटा रोड पर स्थित गांव फुलरई में सत्संग खत्म होने के बाद भीड़ निकल रही भीड़ को एक हिस्से से बाबा का काफिला निकालने के लिए रोका, तभी भगदड़ मच गई। इसमें नब्बे लोगों की मौत होना बताया जा रहा है। मृतकों में Hathras और एटा के रहने वा।